तीन महाद्वीप हमने पढ़ लिए हैं, एशिया, अफ्रीका और उत्तरी अमेरिका। आज का हमारा महाद्वीप है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथा बड़ा महाद्वीप है। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथा बड़ा महाद्वीप है और जनसंख्या की दृष्टि से पांचवा बड़ा महाद्वीप है। इसे विश्व में सर्वाधिक वनों और चिड़ियों वाला महाद्वीप भी कहा जाता है। विश्व में सर्वाधिक वन और चिड़िया दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में पाई जाती हैं, इसलिए दक्षिण अमेरिका महाद्वीप को विश्व में सर्वाधिक वनों और चिड़ियों वाला महाद्वीप तथा पक्षी महाद्वीप भी कहते हैं। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में सर्वप्रथम इंका मानव सभ्यता का विकास हुआ था। इंका मानव सभ्यता का विकास सर्वप्रथम कौन से महाद्वीप में हुआ था? दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में। दक्षिणी अमेरिका प्लस मध्य अमेरिका प्लस वेस्ट इंडीज, ये तीनों मिलकर लेटिन अमेरिका कहलाते हैं। लेटिन अमेरिका में कौन से देश शामिल होते हैं? दक्षिणी अमेरिका, मध्य अमेरिका और वेस्ट इंडीज शामिल होते हैं। इस दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की जो आकृति है वो त्रिभुजाकार है, जिसका आधार क्या है? ऊपर की ओर तथा शीर्ष भाग नीचे की ओर विस्तृत है। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की आकृति कैसी है? त्रिभुजाकार है, जिसका आधार तो ऊपर की ओर है तथा शीर्ष भाग नीचे की ओर विस्तृत है। अब आती है जल संधि, मेगेलन जल संधि, जो किसके बीच स्थित है? अर्जेंटीना और टीरा डेल फ्यूगो के मध्य यह मेगेलन जल संधि स्थित है। अर्जेंटीना और टीरा डेल फ्यूगो के मध्य यह मेगेलन जल संधि स्थित है। अब आता है दक्षिण अमेरिका का पर्वत कौन सा है? तो एंडीज पर्वत जो है वो दक्षिण अमेरिका का नवीन वलित पर्वत है और इसे विश्व की सबसे बड़ी असंतुलित जल विभाजक रेखा भी या पर्वत भी कहा जाता है। ये विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला है एंडीज पर्वत, और विश्व की सबसे बड़ी असंतुलित जल विभाजक भी एंडीज पर्वतमाला को कहा जाता है। याद रखना कि विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? एंडीज पर्वतमाला। और विश्व की सबसे बड़ी असंतुलित जल विभाजक पर्वतमाला भी है एंडीज पर्वतमाला। और इस एंडीज पर्वतमाला में कौन सी चोटी स्थित है? माउंट एकाकागुआ, जो कि अर्जेंटीना में स्थित है, जिसकी ऊंचाई है 6960 मीटर। और ये माउंट एकाकागुआ जो है ये दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। ये क्वेश्चन आता रहता है चोटियों से संबंधित। एशिया महाद्वीप की तो है माउंट एवरेस्ट, अफ्रीका की है किलिमंजारो, उत्तर अमेरिका की है माउंट मैकिनले या दिनाली, और दक्षिण अमेरिका की सर्वोच्च ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट एकाकागुआ या एंकोह्यूमा। अब आते हैं दक्षिण अमेरिका के मरुस्थल कौन कौन से हैं? तो पहला मरुस्थल है अटाकामा। अटाकामा मरुस्थल जो है ये विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल है। विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल कौन सा है? अटाकामा मरुस्थल। और इसमें विशाल नाइट्रेट के भंडार पाए जाते हैं। अटाकामा मरुस्थल में विशाल नाइट्रेट के भंडार पाए जाते हैं। और ये अटाकामा मरुस्थल में जो ये अरिका स्थल है ये विश्व का सबसे शुष्क है, इसलिए अटाकामा मरुस्थल को क्या कहा जाता है? विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल कहा जाता है। फिर आता है पेटागोनिया मरुस्थल।
ये पेटागोनिया मरुस्थल जो है ये दक्षिण अमेरिका का शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल है। दो मरुस्थल हैं दक्षिण अमेरिका में, अटाकामा और पेटागोनिया। अटाकामा तो है विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल और पेटागोनिया है दक्षिणी अमेरिका का शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल। फिर आता है केप हॉर्न, ये जलमार्ग है केप हॉर्न। दक्षिणी अमेरिका की परिक्रमा करने वाला जलमार्ग कौन सा है? Cape Horn. दक्षिणी अमेरिका की परिक्रमा करने वाला जलमार्ग केप हॉर्न है। और दक्षिण अमेरिका का एक शहर है क्वेटो, इक्वेडोर, जो कि बसंत ऋतु का शहर कहलाता है। ये क्वेटो बसंत ऋतु का शहर कहलाता है। फिर आती है दक्षिणी अमेरिका की झीलें कौन कौन सी हैं? झीलों में आती हैं टिटिकाका झील, पुपो झील और माराकारिबो झील। जो टिटिकाका जो झील है ये विश्व की सबसे ऊंची ज्वालामुखी निर्मित मीठे पानी की नौकागम्य झील है। टिटिकाका झील जो है ये ज्वालामुखी निर्मित है और विश्व की सबसे ऊंची झील है और मीठे पानी की झील है और नौकागम्य झील, इसमें नौकाएं भी चलती हैं इस झील में। तो टिटिकाका झील के चार फैक्ट हैं, विश्व की सबसे ऊंची झील, ज्वालामुखी निर्मित झील, मीठे पानी की झील और नौकागम्य झील है। फिर आती है पुपो झील। ये पुपो झील कौन से देश में है? बोलीविया देश में है ये पुपो झील। टिटिकाका झील के बाद पुपो झील, और पुपो झील कहाँ है? बोलीविया देश में है। फिर आती है माराकारिबो झील। ये माराकारिबो झील दक्षिणी अमेरिका की सबसे बड़ी झील है और कौन से देश में स्थित है? वेनेजुएला देश में माराकारिबो झील स्थित है। ये दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है माराकारिबो झील। और विश्व में सर्वाधिक पेट्रोलियम भंडार कौन से देश में है? वेनेजुएला में है। विश्व में सर्वाधिक पेट्रोलियम भंडार तो है वेनेजुएला में। और माराकारिबो झील कहाँ है? वेनेजुएला में। और ये दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है। अब आती है नदियां अमेरिका, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की, जिसमें पहली आती है अमेजन नदी। ये अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी नदी है। अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी नदी है और यह दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी नदी है और जबकि विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है। आपको मैंने पढ़ाया था कि सबसे लंबी नदी विश्व की तो है नील नदी और दूसरी कौन सी आती है? अमेजन नदी, विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी। और अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अमेजन नदी। आप याद रखिएगा कि विश्व की सबसे लंबी नदी तो है नील, उसके बाद आता है अमेजन का स्थान, जबकि अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी नदी है अमेजन नदी। और यह विश्व की सबसे बड़ी नदी द्रोणी है। अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी है, इसलिए इसे सबसे विश्व की सबसे बड़ी नदी द्रोणी है। अमेजन बेसिन में विश्व के विशालकाय सर्प एनाकोंडा की प्रजाति मिलती है। ये एनाकोंडा सांप कहाँ पाए जाते हैं? दक्षिणी अमेरिका के अमेजन बेसिन में विश्व के विशालकाय सर्प एनाकोंडा की प्रजाति मिलती है। फिर दूसरी नदी आती है ओरोनिको नदी।
ओरोनिको नदी की सहायक केरू नदी पर विश्व का सबसे ऊंचा एंजिल जलप्रपात बना हुआ है और इस एंजिल जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है? 979 मीटर। तो आप याद रखना, एंजिल जलप्रपात कौन सी नदी पर बना हुआ है? ओरोनिको नदी की सहायक केरू नदी पर। अगर केरू नदी नहीं आता है तो ओरोनिको नदी सही माना जाएगा। और इस ओरोनिको नदी पर गुरी जल विद्युत परियोजना स्थित है। इस ओरोनिको नदी पर गुरी जल विद्युत परियोजना स्थित है। अब आते हैं कि बोलिविया और पराग्वे जो देश हैं वो दक्षिण अमेरिका के स्थल आबद्ध देश हैं। बोलिविया और पराग्वे दक्षिण अमेरिका के स्थल आबद्ध देश हैं। अब आते हैं दक्षिण अमेरिका के मैदान कौन कौन से हैं। लानोज, जो कि उष्ण कटिबंधीय घास का मैदान कहलाता है, लानोज। फिर आता है सेलवास, ये ब्राजील में अमेजन बेसिन में उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वनों का क्षेत्र है जो कि विश्व में सबसे बड़ा है और इसे पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है। सेलवास जो है ये घास का मैदान है जो कि ब्राजील में अमेजन बेसिन में उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वनों का क्षेत्र है जो कि ये विश्व में सर्वाधिक बड़ा है, इसलिए इसे पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है। फिर आता है कंपोज या कंपोज, जो कि ब्राजील में उष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है। फिर आता है ग्रान चाको, ये दक्षिण अमेरिका में कठोर लकड़ी के वन है, इसलिए इन्हें कुल्हाड़ी तोड़ने वाले वन भी कहा जाता है क्योंकि बहुत कठोर होते हैं, इसलिए ग्रान चाको वनों को कुल्हाड़ी तोड़ने वाले वन भी कहा जाता है। फिर आता है पंपाज, जो कि अर्जेंटीना में शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है। सर्वाधिक फसल यहाँ पर पंपाज मैदानों से प्राप्त होती है, इसलिए इसे दक्षिण अमेरिका का ब्रेक बास्केट या रोटी की कटोरी पंपाज घास के मैदानों को कहा जाता है। अब आता है दक्षिण अमेरिका के खनिज कौन कौन से हैं। पहला आता है तांबा। चिली की चुकीमाता खान जो है ये विश्व की सबसे बड़ी तांबे की खान है। ये क्वेश्चन आया हुआ है, Reet में भी आया हुआ है, सेकंड ग्रेड में भी आया हुआ है। तो तांबा जो है ये चिली की चुकीमाता खान से प्राप्त होता है और ये विश्व की सबसे बड़ी तांबे की खान है दक्षिण अमेरिका के चिली देश की। फिर आता है लोहा। दक्षिण अमेरिका के देश ब्राजील की माउंट इताबीरा खान लोहे की विश्व की सबसे बड़ी खान है। ये ब्राजील में स्थित है माउंट इताबीरा खान और ये लोहे की विश्व की सबसे बड़ी खान है। और अमेजन बेसिन में कौन सी जनजाति पाई जाती है? बोरो जनजाति पाई जाती है अमेजन बेसिन में। और अमेजन बेसिन कहाँ है? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में। अब आती है कृषि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की। पहले फसल आती है कॉफी, और कॉफी का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है विश्व में? ब्राजील में होता है। विश्व में सर्वाधिक कॉफी का उत्पादन होता है ब्राजील में। और ब्राजील में जो कॉफी के बागान होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? फेजेंडा कहते हैं। ब्राजील में कॉफी के बागानों को फेजेंडा कहा जाता है। विश्व में सबसे बड़ी कॉफी की मंडी कहाँ है? साओ पोलो ब्राजील में। सर्वाधिक कॉफी का उत्पादन ब्राजील में। ब्राजील में कॉफी के बागान क्या कहलाते हैं? फजेंडा कहलाते हैं। और विश्व में सबसे बड़ी कॉफी की मंडी भी कहाँ है? साओ पोलो ब्राजील में।
ब्राजील में स्थित बंदरगाह है जिसे कॉफी पतन के नाम से भी जाना जाता है या कॉफी के बंदरगाह के नाम से भी जाना जाता है, कौन सा है? सेंटोस पोर्ट बंदरगाह है। ब्राजील में स्थित बंदरगाह है जिसे कॉफी बंदरगाह के नाम से भी जाना जाता है, उसका क्या नाम है? सेंटोस पोर्ट बंदरगाह है। साओ पोलो से सेंटोस पोर्ट तक के मार्ग को कहवा या कॉफी मार्ग कहा जाता है। साओ पोलो से सेंटोस पोर्ट तक के मार्ग को क्या कहा जाता है? कहवा या कॉफी मार्ग भी कहा जाता है। दूसरी फसल आती है गन्ना। विश्व में गन्ना उत्पादन और चीनी उत्पादन में दोनों में ब्राजील का प्रथम स्थान है, जबकि दूसरा स्थान किसका है? भारत का। गन्ना उत्पादन और चीनी उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पर कौन है? ब्राजील, जबकि दूसरा स्थान किसका है? भारत का है। अल्पाका और लामा एंडीज पर्वत पर पाए जाने वाले पशु हैं। अल्पाका और लामा ये दोनों पशु कहां पर पाए जाते हैं? एंडीज पर्वतमाला में पाए जाने वाले पशु हैं। ये आपका हो गया दक्षिण अमेरिका महाद्वीप। कल हम पढ़ेंगे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप और यूरोप महाद्वीप। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।